दूसरा भाग, परमेश्वर की प्राथमिकताओं की खोज में। अध्याय पाँच, एक हृदय जो सेवा करता है। मुझसे जो बन पड़ेगा उसके लिए करूँगा। उत्पत्ति दो पद्य अठारह। यह ओक्लाहोमा विश्वविद्यालय में एक उज्ज्वल गिरावट का दिन था। जैसे ही मैं दोपहर के भोजन के बाद अपनी पहली कक्षा में पहुँचा, उसने फिर से मेरी आँख पकड़ ली। मैं जहाँ था, उसकी ओर चलते हुए वह मुस्कुराया। हर सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को हमारा रास्ता एक दूसरे से टकराता हुआ लगता था, क्योंकि वह भी अपनी कक्षा में जाने के लिए जल्दी करता था। उसका नाम, जिम जॉर्ज, उस समय मेरे लिए अज्ञात था, लेकिन वह बहुत अच्छा लग रहा था, वह अच्छा दिख रहा था, और मुझे उसकी मुस्कान बहुत पसंद थी। खैर, ज़ाहिर था कि उसने मुझ पर भी ध्यान दिया था, क्योंकि थोड़े समय बाद एक कॉमन फ्रेंड ने हम दोनों के लिए ब्लाइंड डेट फिक्स कर दी। यह नवंबर 1964 में हुआ था। वैलेंटाइन डे पर हमारी सगाई हुई, और हमारी शादी स्कूल खत्म करने के बाद पहला सप्ताहांत था, एक जून 1965। वह 35 साल पहले की बात है, और मेरी इच्छा है कि मैं कह सकूँ, वह एक अद्भुत, आनंदमय, खुशनुमा 35 साल थे, लेकिन मैं नहीं कर सकता। आप देखिए, हमने अपनी शादी भगवान के बिना शुरू की, और यह कठिन समय के बराबर है। शुरुआत से ही हम लड़खड़ाए, हमने बहस की और हमने एक दूसरे को नीचा दिखाया। क्योंकि हमें अपने विवाह में तृप्ति नहीं मिली है, हम अपने जीवन को विभिन्न कारणों, दोस्ती, शौक और बौद्धिक खोज में लगा देते हैं। दो बच्चे होने से भी उस खालीपन की पूर्ति नहीं हुई जो हम में से प्रत्येक ने महसूस किया। हमारा विवाहित जीवन आठ निराशाजनक वर्षों तक नीरस था, जब तक कि परमेश्वर के अनुग्रह के एक कार्य से, हम एक ईसाई परिवार नहीं बन गए, एक ऐसा परिवार जिसका मुखिया या केंद्र यीशु मसीह है, एक ऐसा परिवार जिसका बाइबल हमारे मार्गदर्शक के रूप में है।
यीशु मसीह को अपना जीवन देने से हमारे हृदयों में बहुत बड़ा परिवर्तन आया, परंतु मसीह हमारे विवाह को कैसे बदल सकता है? हम में से प्रत्येक को मसीह में एक नया जीवन दिया गया था, लेकिन हम अपने विवाह में और इसलिए अपने घर में तनाव के साथ क्या करें? मुझे इस बारे में बहुत कुछ सीखना था कि एक महिला, एक पत्नी, और एक ऐसी माँ कैसे बने जो परमेश्वर को प्रसन्न करती है, और सौभाग्य से, यीशु को अपना प्रभु और उद्धारकर्ता बनाने के तुरंत बाद, मेरे हाथों में एक कैलेंडर था जिसने मुझे बाइबल पढ़ने में मदद की। एक जनवरी 1974 को, मैंने उस कार्यक्रम का पालन करना शुरू किया, और जब मैं पढ़ रहा था, मैंने कुछ ऐसा किया जो मैं आपको भी करने की सलाह देता हूँ। मैंने प्रत्येक मार्ग को एक गुलाबी मार्कर के साथ एक महिला के रूप में चिन्हित किया जो मुझसे बात करता था। ठीक है, परमेश्वर ने उसी दिन मेरे परिवर्तन पर काम करना शुरू कर दिया। पहली जनवरी को, मेरे पढ़ने के पहले दिन, मैंने एक ईसाई पत्नी के रूप में अपनी पहली नियुक्ति पर ठोकर खाई, जिम की सेवा करेंगे। मैंने इन शब्दों को गुलाबी रंग से चिन्हित किया, मनुष्य का अकेला रहना अच्छा नहीं है, मैं उसकी सहायता के लिए उसे भेज दूँगा। उत्पत्ति दो बज के अठारह मिनट। सेवा करने के लिए बुलाओ। परमेश्वर के मन के अनुसार एक महिला वह महिला है जो सावधानी से सेवा भाव की भावना पैदा करती है, चाहे वह विवाहित हो या नहीं। यीशु के पद चिन्हों पर चलते हुए, प्रिय मित्र, जो सेवा करवाने नहीं परंतु सेवा करने आया है, मत्ती बीस पद अट्ठाईस की आवश्यकता है कि जीवन भर सेवा के संबंध में हृदय के दृष्टिकोण पर ध्यान दिया जाए, और वह रवैया और सेवा घर से शुरू होती है, आपके परिवार के साथ, खासकर अगर आप शादीशुदा हैं, अपने पति के साथ। भगवान ने एक महिला को अपने पति की सहेली के रूप में डिजाइन किया है। तो एक ईश्वरीय पत्नी बनने के लिए मेरे हजार मील के रास्ते पर पहला कदम यह समझना शुरू करना था कि मेरे पति की मदद करने के लिए मेरे पास भगवान से एक मिशन था। और उत्पत्ति दो पद अठारह की यह सहायता क्या है? मैंने जिम की बाइबल अध्ययन की कुछ किताबें उधार ली और सीखा कि एक हेल्पमीट वह है जो मनुष्य की जिम्मेदारियों को साझा करता है, उसकी प्रकृति को समझ और प्रेम के साथ जवाब देता है, और परमेश्वर की योजना को पूरा करने के लिए पूरे दिल से उसका सहयोग करता है।
एनी ऑटलुंड अपने पति के साथ एक टीम बनने की बात करती है, यह देखते हुए कि एक टीम होने के नाते पति पत्नी के बीच प्रतिस्पर्धा की भावना दूर हो जाती है। विवाह की इस साझेदारी के बारे में लिखते हुए, वह एक पत्नी के रूप में वर्णन करती है जो अपने पति का पुरजोर समर्थन और समर्थन करती है। वह कहती है, मेरी राउल के साथ दौड़ने की कोई इच्छा नहीं है, इसलिए मैं प्रतियोगिता ट्रैक को अचानक छोड़ रही हूँ। मैं उसके पीछे रहना चाहता हूँ, उसे खुश करना चाहता हूँ। मैं ईमानदारी से कह सकता हूँ कि मैं एक बेहतर पत्नी और एक बेहतर ईसाई बन गया जब मैं एक बेहतर सहायता मिल गया। यह जानकर कि मैं अपने पति की मदद करने के लिए परमेश्वर के मिशन पर थी, मेरी आँखें खुल गईं। परमेश्वर की योजना के अनुसार, मुझे जिम से प्रतिस्पर्धा नहीं करनी थी। ऐसा करने के बजाय, मुझे इसका समर्थन और समर्थन करना था। उसे ही जीतना है, और मुझे उसकी जीत को संभव बनाने में योगदान देना है। पूर्व राष्ट्रपति ड्वाइट डेविड आइजनहावर की पत्नी मैमी आइजनहावर के बारे में पढ़ने से मुझे इस बात की अधिक जानकारी मिली कि हेल्पमीट होने का क्या मतलब है। जूली निक्सन आइजनहावर ने समझाया, मैमी ने अपने पति के लिए एक भावनात्मक समर्थन के रूप में अपनी भूमिका निभाई थी, उसे खुद को बढ़ावा देने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन सबसे ऊपर, वो पुरुष के पीछे की महिला थी, वो महिला जिसने गर्व से घोषणा की, इके मेरा करियर है। जैसा कि भगवान ने मेरे दिल में सेवा की भावना के महत्व को प्रभावित किया, विशेष रूप से मेरे पति के लिए एक मदद के रूप में मेरी भूमिका में, मैंने प्रतिबद्धता की प्रार्थना लिखी। जैसा कि मैंने ऐसा किया, मैं कुछ कदम पीछे हट गया, यह सुनिश्चित करते हुए कि मेरे दिल में जिम स्पष्ट रूप से सामने था और मैं निश्चित रूप से उसकी मदद करने के लिए उसके पीछे था। उस दिन, और ईश्वर से उस प्रार्थना में, मैंने जिम की सेवा का जीवन शुरू किया जो दो दशकों से अधिक समय तक जारी रहा। मेरे पास निश्चित रूप से करने के लिए कई व्यक्तिगत चीजें हैं, लेकिन प्रत्येक दिन के लिए मेरा प्राथमिक उद्देश्य और भूमिका जिम को उसकी जिम्मेदारियों को साझा करने में मदद करना है, उसकी प्रकृति का जवाब देना है, और हमारे जीवन के लिए भगवान की योजना में उसके साथ पूरे दिल से सहयोग करना है।
हाँ, पर कैसे? हम सेवा करने के लिए समर्पित हृदय को कैसे विकसित कर सकते हैं? ऐसा हृदय जो दूसरे व्यक्ति की सेवा करने में मसीह का अनुकरण करने के इरादे से हो। एक स्त्री ऐसा क्या कर सकती है जिससे परमेश्वर उसके भीतर पति की सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध हृदय उत्पन्न कर सके? इन सुझावों पर विचार करें। अपने पति की मदद करने के लिए प्रतिबद्ध रहें। सहारा बनेगा या नहीं बनेगा? क्या वह अपने पति की मदद करने के लिए परमेश्वर की योजना का पालन करेगी या नहीं? वह अपने पति को अपना करियर बनाएगी या नहीं? इसका निर्णय आपको करना है। और जब आप अपना मन बना लेते हैं, तो हो सकता है कि आप परमेश्वर के प्रति प्रतिबद्धता की अपनी खुद की प्रार्थना लिखना चाहें। अपने शब्दों से अपने पति की मदद करने, उनके साथ एक टीम बनने और उनकी मदद को अपना करियर बनाने के निर्णय को प्रतिबिंबित करने दें। भगवान के दिल के बाद एक महिला अपने पति की मदद करने की अपनी प्रतिबद्धता को पूरी तरह से पूरा करती है, पहले किसी भी बकाया खाते को साफ करती है। उसने लिखा, मुझे एहसास हुआ कि मुझे प्रभु और अपने पति से मुझे माफ करने के लिए कहने की ज़रूरत है। मुझे अपने विवाह में परमेश्वर के वचन को लागू करना भी शुरू करना था। इस बात को ध्यान में रखते हुए, उन्होंने सेवा के प्रति समर्पित हृदय को पोषित करना शुरू किया। अपने पति पर ध्यान दें। परमेश्वर चाहता है कि हम पत्नियाँ अपने पतियों पर, उनके कार्यों पर, उनके लक्ष्यों पर, उनकी जिम्मेदारियों पर हमारी ऊर्जा और प्रयासों को केंद्रित करें। मैं जानता हूँ कि यह संघर्ष का एक क्षेत्र हो सकता है, जैसा कि हमारी पापी प्रकृति चिल्लाती है, मैं पहले। हालाँकि, परमेश्वर चाहता है कि हम अपने पतियों से कहें, पहले तुम। इसलिए अक्सर अपनी शादी को लेकर खुद से ये सवाल पूछें, नंबर वन कौन है? एक व्यवहारिक तरीका जिससे मैं जिम और उसकी जिम्मेदारियों पर ध्यान केंद्रित करने की कोशिश करता हूँ, वह है उससे हर दिन दो सवाल पूछना, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? और आज मैं आपके समय का बेहतर उपयोग करने में आपकी मदद करने के लिए क्या कर सकता हूँ? आप चिंता कर सकती हैं, जैसा कि मैंने शुरुआत में किया था, आपके पति के अनुरोधों के बारे में जो आपके बहुत समय का उपभोग कर सकते हैं।
लेकिन मुझे आपको बताना होगा, पहली बार जब मैंने जिम से ये सवाल पूछे, तो वह चाहता था कि मैं उसके पसंदीदा स्पोर्ट्स कोट पर एक बटन सिल दूँ। बस इतना ही था। और मेरे लिए यह बिल्कुल भी बोझिल नहीं था कि एक छोटे से बटन पर सिलाई करके सुई और धागे को बाहर निकाला जाए और जिम को मेरी नंबर एक मानवीय प्राथमिकता बना दिया जाए। कभी कभी, हालाँकि, उनकी मांग अधिक होती है। उदाहरण के लिए पिछला सप्ताह अधिक मांगों का एक सप्ताह था, क्योंकि जिम अपनी सशस्त्र रिजर्व इकाई के साथ पाँच महीने के लिए जर्मनी की यात्रा करने की तैयारी कर रहा था। वसीयत, जन्म प्रमाण पत्र और विवाह लाइसेंस के लिए तिजोरी की ओर भागने जैसी चीजों के साथ, दिन शारीरिक कामों से भरे हुए थे। दंत चिकित्सक का दौरा करने के लिए, रक्त निकालना, बंधक रिकॉर्ड, पासपोर्ट प्राप्त करना, और घर को ठीक करने और देश छोड़ने से पहले अपने काम को व्यवस्थित करने के साथ साथ ईमेल तैयार करना, और यह सब जैसे जैसे मेरी पुस्तक के वितरण की देय तिथि निकट आ रही थी। हालाँकि, भले ही मुझे कभी कभी जिम द्वारा मेरे दो प्रश्नों के उत्तर पसंद नहीं आते, उसके उत्तर मेरे दिन के शेड्यूल को पूरी तरह से बदल सकते हैं। मैं चाहता हूं कि वह मेरी नंबर एक मानवीय प्राथमिकता हो और उसके लिए यह जानना कि यह है। आखिरकार, भगवान की ओर से मेरा काम है, उसकी मदद करना, उसका जीवन आसान बनाना। यहाँ तक कि अगर आपके पास पति नहीं है, तब भी आप दूसरों की सेवा और मदद करने पर ध्यान केंद्रित करके ईसाई सेवा के दिल का पोषण कर सकती हैं। चाहे आप विवाहित हो या नहीं, अपने आसपास के लोगों की सेवा करना परमेश्वर को प्रसन्न करता है और दुनिया को मसीह को देखने की अनुमति देता है। अपने कार्यों का मूल्यांकन करें, यह मेरे पति की मदद करेगा या बाधा डालेगा। मैं आपको एक साधारण उदाहरण देता हूँ। आपके पति के बॉस ने आपको एक व्यापार यात्रा पर जाने के लिए कहा है, और आप नाराज हैं और दंडित हैं क्योंकि आपको जाना है। क्या वह रवैया आपके पति की मदद करता है या बाधा डालता है? वह सरल प्रश्न एक अच्छा लेंस हो सकता है। बुराई के माध्यम से हम देखते हैं कि हम अपने विवाह में कैसे कार्य करते हैं।
मेरी नायिकाओं में से एक इंजीलवादी बिली ग्राहम की पत्नी रूथ ग्राहम हैं। जब मेरे पति एक पूर्णकालिक मदरसा छात्र और पूर्णकालिक चर्च कार्यकर्ता थे जो हमारे मिशन के पादरी के साथ बड़े पैमाने पर यात्रा कर रहे थे, तो मैंने उस समय का लाभ उठाते हुए श्रीमती ग्राहम पर मिलने वाली हर किताब को पढ़ा। क्योंकि उनके प्रसिद्ध पति साल के लगभग दस महीने घर से दूर रहते थे, मैंने उनसे अकेले रहने के बारे में बहुत कुछ सीखा। इस बुद्धिमान कथन पर ध्यान दें, हमें उन चीज़ों को कम महत्व देना सीखना होगा जो दूर जा रही हैं और उन चीज़ों को अधिक महत्व देना है जो करीब आ रही हैं। एक सहकर्मी के प्रोत्साहन के इन शब्दों ने मुझे जिम के लिए एक बेहतर मदद दी है क्योंकि वह प्रत्येक यात्रा जर्मनी में अपने पाँच महीनों सहित की तैयारी करता है, और उसे चिढ़ाने या दंडित करने की मेरी इच्छा को कम कर दिया है। मैं आपको एक और उदाहरण देता हूँ। आपके पति ने आपको बजट की स्थिति बता दी है, लेकिन आप तुरंत कुछ चाहती हैं और इसके लिए जोर दे रही हैं। अनुभव से, मैं इस स्थिति को जानता हूँ। हम एक दशक से अधिक समय से अपने घर में रह रहे थे, जिसका रंग उखड़ गया था और जिसकी छत असमान थी, और अंत में यह कुछ रिमॉडलिंग करने का समय था। मैं अभिभूत था। मेरे लिए, इन सभी वर्षों के लिए हमारे आकर्षक छोटे से घर में लकड़ी से जलने वाली चिमनी नहीं थी, और यह एक स्थापित करने का हमारा मौका था। लेकिन जिम बैठ गया और मुझे यह स्पष्ट कर दिया कि हमारे बजट में एक जोड़ने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं था। हालाँकि, मुझे वह चिमनी चाहिए थी। तो वह इस तरह की बातें कहते, क्या यह रात चिमनी में आग देखने के लिए एक अद्भुत रात नहीं होगी? या, कल्पना कीजिए, अगर हमारे पास लकड़ी जलाने वाली चिमनी होती, तो हम गर्म आग के सामने कुछ लट्ठे डाल सकते थे और खाना खा सकते थे। लेकिन फिर मैंने अपने आप से पूछा, लिज, तुम मदद कर रही हो या बाधा? मुझे तुरंत उत्तर पता था, और आपने भी किया। एक दिन परमेश्वर ने मुझे यह समझने में मदद की कि मैं जिम को धमका रहा था और मैंने परमेश्वर के सामने वादा किया कि मैं उसके सामने चिमनी का जिक्र नहीं करूँगा। मैंने उस प्रतिबद्धता को परमेश्वर से प्रार्थना में लिखा था, और मैं परमेश्वर के अनुग्रह के लिए आभारी हूँ। मैंने फिर कभी चिमनी का उल्लेख नहीं किया।
एक और उदाहरण, आपके पति सोचते हैं कि उन्हें कहीं और जाना चाहिए ताकि वे परिवार के लिए बेहतर व्यवस्था कर सकें, और आप या तो नहीं चाहती हैं या दृढ़ता से कहती हैं, उस जगह के लिए नहीं। एक पादरी होने के नाते मेरे पति ने इस स्थिति में एक जोड़े की काउंसलिंग की। पति एक ट्रक ड्राइवर था और वह अपनी शादी में होने वाली टूट-फूट के कारण अपनी नौकरी बदलना चाहता था। यह इस कारण से था कि वे शुरू में परामर्श के लिए आए थे। अंत में, उन्हें आधे राज्य की दूरी पर एक बहुत अच्छी नौकरी का अवसर दिया गया, जहां वे एक घर खरीद सकते थे और अपना परिवार शुरू कर सकते थे। मारियला, हालांकि, हिलना नहीं चाहती थी। वह अपनी नौकरी से प्यार करती थी और अगला बड़ा प्रमोशन पाने वाली थी। लेकिन जब उसने महसूस किया कि परमेश्वर की योजना यह थी कि उसे अपने पति की मदद करनी चाहिए, जो दूसरी नौकरी के माध्यम से बेहतर आर्थिक रूप से प्रदान करने की कोशिश कर रहा था, और आध्यात्मिक रूप से अपने विवाह की स्थिति में सुधार करना चाहता था, तो वह समझ गई कि उसे मदद करनी चाहिए और उसके नेतृत्व में बाधा नहीं डालनी चाहिए। इसलिए वे चले गए, और परमेश्वर ने उनके नए शहर में इस अनमोल जोड़े के लिए कितनी बड़ी आशीष की प्रतीक्षा की थी। फिर भी एक और उदाहरण। आपके पति एक परिवार के रूप में एक साथ बाइबल पढ़ने के लिए दैनिक समय चाहते हैं, लेकिन आप नहीं चाहते हैं, या आप जो उन्होंने चुना है उसका अध्ययन नहीं करना चाहते हैं, या आप समय पर नाश्ता तैयार करने के लिए कभी भी जल्दी नहीं उठते हैं। आप परिवार भक्ति करने के लिए। ज्यादातर परिवारों में, पत्नी आमतौर पर सुबह घर पर यात्रा कार्यक्रम के लिए जिम्मेदार होती है। और क्योंकि वह समय सारणी को नियंत्रित करती है, वह पारिवारिक उपासना के होने या न होने के लिए समय निकालने की क्षमता रखती है। यदि आपका दिल सेवा के लिए प्रतिबद्ध है, तो आपके पास अपने पति को इस लक्ष्य को पूरा करने और किसी अन्य लक्ष्य को पूरा करने में मदद करने की शक्ति है। क्या आपका दिल सेवा करने के लिए प्रतिबद्ध है, खासकर अपने पति की सेवा करने के लिए? दिल की प्रतिक्रिया। मदद करना। यह एक सरल और नेक कार्य है और बड़ा प्रतिफल मिलता है। परमेश्वर के मिशन को जीने से निश्चित रूप से हमारे पतियों और किसी और को भी लाभ होता है जिसकी हम सेवा करते हैं, लेकिन हमें भी लाभ होता है जब हम स्वयं मसीह की सेवा करना सीखते हैं।
सेवक होना मसीही परिपक्वता का चिन्ह है, यह मसीह का सच्चा चिन्ह है। फिलिप्पियों दो पद सात, जिसने मृत्यु तक सेवा की, मत्ती बीस पद अट्ठाईस। तो आप एक सहायक के रूप में कैसे योग्य हैं? आपकी शादी में, क्या आप खुद को एक टीम के हिस्से के रूप में देखते हैं, सभी प्रतिस्पर्धी कार्यों, विचारों या इच्छाओं से मुक्त? क्या आपका पति आपका मुख्य पेशा है? क्या आपके पति की मदद करना आपके दिल की मुख्य चिंता और आपकी ऊर्जा का मुख्य फोकस है? क्या आपने अपने लिए परमेश्वर की योजना का पालन करने के लिए अपना जीवन और अपना हृदय समर्पित किया है? अपने पति की मदद करने और बाधा न डालने की योजना। जैसा कि आप और मैं अपने पतियों की भलाई को बढ़ावा देते हैं, और दूसरों की भलाई को भगवान ने हमारे जीवन में रखा है, हमारी सेवा भगवान की महिमा करेगी। अध्याय छः, एक हृदय जो समर्पण करता है। उस रास्ते पर चलना शुरू कर दिया जो मेरे पति के लिए अधिक से अधिक मददगार होगा। मैंने अपनी बाइबल पढ़ना जारी रखा। जैसा कि मैंने किया, मुझे एक पत्नी के रूप में अपनी भूमिका के बारे में और अधिक जानकारी मिली, और मैंने अन्य छोटी छोटी बातें देखी जिनकी मुझे आवश्यकता थी यदि मुझे उस तरह की पत्नी बनना है जैसा परमेश्वर चाहता था। वास्तव में, मेरे गुलाबी मार्कर ने पृष्ठों को जितनी बार चिन्हित किया, उससे मुझे पता चला कि मेरे सामने बहुत काम है। दूसरा महत्वपूर्ण पहलू जो मैंने देखा वह यह था कि मेरे पास अपने पति को समर्पित करने के लिए परमेश्वर की ओर से एक मिशन था। एक नया ईसाई होने के नाते, अधीनता की अवधारणा मुझे कुछ विदेशी लगी, और मुझे कुछ शोध करना पड़ा। जब मैंने किया, तो मैंने पाया कि बाइबल में सबमिशन, ग्रीक में टैसुटेसो, मूल रूप से एक सैन्य शब्द है जिसका अर्थ है खुद को किसी अन्य व्यक्ति की कमान में रखना। दिल का यह रवैया प्रस्तुत करने और आज्ञाकारिता के माध्यम से रहता है, किसी अन्य व्यक्ति द्वारा चीजों का न्याय करने, किसी अन्य व्यक्ति की राय या अधिकार को मानने या संदर्भित करने के द्वारा।
जैसा कि मैंने पहले ही कहा, अवधारणा मेरे लिए विदेशी थी और मेरे दिल में संदेह था। लेकिन मैंने अध्ययन करना जारी रखा और परमेश्वर के मन के अनुसार एक स्त्री और पत्नी बनने की प्रार्थना की, और बाइबल के कुछ खुलासों ने मुझे उस समर्पण के बारे में हृदय की प्रवृत्ति को बेहतर ढंग से समझने में मदद की जो परमेश्वर अपनी स्त्रियों में चाहता है। सबमिशन के बारे में तथ्य। सबसे पहले, तथ्य यह है कि पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए ईसाई जीवन शैली में समर्पण शामिल है। आपको और मुझे एक दूसरे के अधीन होने के लिए बुलाया गया है, इफिसियों पाँच बज के इक्कीस मिनट। हमारे लिए परमेश्वर की इच्छा, चाहे हम विवाहित हो या न हो, चाहे हम युवा हो या वृद्ध, यह है कि हम एक दूसरे का सम्मान करें, सेवा करें और समर्पण करें। हम मसीह के चरित्र को इस हद तक प्रतिबिंबित करते हैं कि हम स्वार्थ से दूर चले जाते हैं और अन्य लोगों के प्रति सम्मान के साथ व्यवहार करते हैं, उनका जिक्र करते हैं। परमेश्वर के लोगों, उनकी स्त्रियों और उनकी कलीसिया का हृदय ऐसा होना चाहिए जो समर्पण के लिए इच्छुक हो, दूसरों का सम्मान करने और उनके प्रति समर्पित होने के लिए समर्पित हो। जहाँ तक विवाह का संबंध है, परमेश्वर ने आदेश के लिए स्थापित किया कि पति नेतृत्व करे और पत्नी पालन करे। विवाह ठीक से चलने के लिए, परमेश्वर ने कहा है, अब, मैं चाहता हूँ कि तुम यह समझ लो कि मसीह प्रत्येक पुरुष का सिर है, जबकि पुरुष स्त्री का सिर है और परमेश्वर मसीह का सिर है। का पहला अक्षर कुरिन्थियों ग्यारह पद तीन। लेकिन घबराएँ नहीं। पुरुष के नेतृत्व का मतलब यह नहीं है कि हम पत्नियाँ बुद्धिमान सलाह नहीं दे सकती हैं, नीतिवचन इकतीस पद छब्बीस या निर्णय लेने की प्रक्रिया के दौरान स्पष्ट प्रश्न पूछ सकते हैं। हालाँकि, पति के नेतृत्व का अर्थ यह है कि वो अंतिम निर्णय के लिए जिम्मेदार है। लेखक एलिजाबेथ एलियट ने अपने बचपन के दौरान अपने पिता के नेतृत्व का वर्णन किया है। परिवार के मुखिया का मतलब यह नहीं था कि हमारे पिता आदेशों पर भौंकते थे, बिना विचार किए अपनी बोली लगाते थे, और अपनी पत्नी से अधीनता की मांग करते थे। इसका मतलब केवल इतना था कि वो अंततः जिम्मेदार था। आखिरकार, पति को एक अगुआ के रूप में अपने निर्णयों के लिए परमेश्वर को लेखा देना होता है और हमें परमेश्वर को लेखा देना होता है कि हमने उस नेतृत्व के प्रति कैसे समर्पण किया।
हमारे पति परमेश्वर को उसके नेतृत्व के लिए जवाब देते हैं और हम जवाब देते हैं कि हम उसके नेतृत्व का पालन कैसे करते हैं। अब मैं आपसे पूछता हूँ, आप इनमें से किस ज़िम्मेदारी का सबसे ज़्यादा आनंद लेंगे? पुरुष को अगुवा होने और स्त्री को पालन करने के लिए परमेश्वर के निर्देश सुंदरता और व्यवस्था दोनों में परिणाम देते हैं। मुझे याद है कि एक बच्चे के रूप में एक संग्रहालय में एक भरवां बकरी, सिर, देख रहा था, केवल अजीब बात यह थी कि उसके दो सिर थे। यह असामान्य, विचित्र, एक अजीब प्रतिक्रिया, एक जिज्ञासा थी, और ऐसा ही दो सिर वाली शादी है। लेकिन भगवान, एक आदर्श कलाकार, ने विवाह को एक सिर, पति देकर सुंदर, स्वाभाविक और कार्यात्मक बनाया। धन्यवाद भगवान, शादी आपकी कला का काम है। प्रस्तुत करने का निर्णय। गुलाबी रंग में चिन्हित एक अन्य गद्यांश ने मुझे सिखाया कि जमा करना या न करना मेरी ज़िम्मेदारी है। उसने कहा, पत्नियों, अपने अपने पति के ऐसे अधीन रहो, जैसे प्रभु के। इफिसियों पाँच बज के बाईस मिनट। समर्पण पत्नी का निर्णय है। वह तय करती है कि उसे अपने पति को प्रस्तुत करना है या नहीं। न कोई उसके लिए यह कर सकता है और न ही कोई उससे ऐसा करवा सकता है। आपका पति आपको समर्पण करने के लिए मजबूर नहीं कर सकता, आपका चर्च आपको समर्पण करने के लिए मजबूर नहीं कर सकता, आपका पादरी आपको समर्पण करने के लिए मजबूर नहीं कर सकता, न ही कोई सलाहकार कर सकता है। उसे स्वयं अपने पति को प्रस्तुत करने का निर्णय लेना चाहिए। मैं आश्चर्यचकित था और एक ईसाई महिला के रूप में बड़ा हुआ जब मैंने आपके और मेरे जैसी चार महिलाओं के बारे में पढ़ा, जो बाइबल का अध्ययन करने के लिए साप्ताहिक रूप से मिलती थीं। एक सप्ताह वे कुरिन्थियों ग्यारह पद तीन के पहले अक्षर पर ठोकर खा गए, एक पद जो विवाह में पति के नेतृत्व से संबंधित है। यह वह पद है जिसे हमने अभी देखा जो हमें बताता है, अब, मैं चाहता हूँ कि तुम यह समझ लो कि मसीह प्रत्येक पुरुष का सिर है, जबकि पुरुष स्त्री का सिर है और परमेश्वर मसीह का सिर है। परमेश्वर की योजना के आमने सामने आने के कारण उन्हें कुछ निर्णय लेने पड़े। उस रात के नेता ने पढ़ा, कविता, ज़ोर से, रुका हुआ, और फिर से पढ़ा। उनमें से प्रत्येक महिला, यह सभी जानते थे, उनकी शादी में प्रमुख थीं।
किसी ने कमज़ोर होकर कहा, क्या सेंट पॉल नेतृत्व और समर्पण के बारे में कुछ और कहते हैं? एक अनुक्रमणिका से परामर्श किया गया, और अन्य पौलिन कथनों को पढ़ा गया, कुलुस्सियों तीन पद अठारह, इफिसियों पाँच पद बाईस और तीमुथियुस दो पद ग्यारह का पहला पत्र। थोड़ी चर्चा हुई। अंत में नेता ने कहा, अच्छा, लड़कियों, हम क्या करें? किसी और ने कहा, हमें करना होगा। फिर चमत्कार हुआ। एक साल से भी कम समय में, चारों महिलाएँ, आश्चर्य और प्रसन्नता के साथ, एक दूसरे को बता रही थीं, और लगभग हर दूसरी महिला जिसे वे जानती थीं, क्या हुआ था। पति पत्नी, उनमें से चार ने चुपचाप उनकी जगह ले ली थी, और बिना किसी अपवाद के, प्रत्येक महिला ने महसूस किया कि उनकी शादी खुशी और आनंद के एक नए आयाम में हुई है जो उन्हें पहले कभी नहीं मिली थी। सही काम करने का आयाम। यह देखना इतना आश्चर्यजनक है कि किसी ने सोचा भी नहीं होगा। चारों पत्नियों को एक दिन एक और भी आश्चर्यजनक सच्चाई का एहसास हुआ। उनके पतियों ने कभी भी नेतृत्व का दावा नहीं किया था और न ही वे कभी भी नेतृत्व का दावा करेंगे। यह केवल पत्नी की ओर से पति के लिए एक मुफ्त उपहार हो सकता है। क्या आप एक आज्ञाकारी हृदय के व्यवहार के द्वारा अपने पति को नेतृत्व का उपहार दे रही हैं? क्या आप उस सुरक्षा का अनुभव कर रहे हैं जो आपके विवाह के लिए परमेश्वर की योजना का पालन करने का निर्णय लेने से आती है? प्रस्तुत करने वाला। अधीनता का कौन इफिसियों पाँच पद बाईस में स्पष्ट है। पत्नियों, अपने पतियों के अधीन रहो। इफिसियों बाईस, लेखक द्वारा इटैलिक उन लोगों के प्रति नहीं जिनकी हम प्रशंसा या सम्मान करते हैं। और यह एक महत्वपूर्ण भेद है। एक ईसाई महिला, जिसने एक ऐसे व्यक्ति से शादी की जो विश्वासी नहीं था, मेरे पास सलाह के लिए आई। सुजाना अपनी नौकरी छोड़कर चार साल के लिए एक बाइबल कॉलेज में जाना चाहती थी ताकि खुद को पूरे समय ईसाई काम के लिए तैयार और समर्पित कर सके। अपने मन की इच्छा बताकर मैंने उससे पूछा, अच्छा, सुजाना, तुम्हारे पति इस बारे में क्या कहते हैं?
उसने मुझे तुरंत जवाब दिया। वह मुझे नहीं चाहता। सुसाना क्यों? मैंने कहा, भगवान ने कहा है। आप देखिए, विवाह के लिए परमेश्वर की योजना प्रत्येक पत्नी के लिए है कि वह अपने पति का सम्मान करे और उसके अधीन हो। जब सुजाना ने अपने सपनों के बारे में अपने पादरी और अपने ईसाई बॉस से चर्चा की, तो उन दोनों ने उसे अपनी योजनाओं के साथ आगे बढ़ने के लिए कहा। वह अन्य लोगों के मार्गदर्शन का पालन करने के लिए बहुत इच्छुक थी। लेकिन बाइबल स्पष्ट है, हमें अपने स्वयं के पतियों के अधीन होना चाहिए, न कि किसी कलीसिया के अगुवे के प्रति, न ही अन्य लोगों के प्रति जिनका हम सम्मान करते हैं, यहाँ तक कि अपने पिता के प्रति भी नहीं। कभी कभी हम यह कहते हुए परमेश्वर की योजना को एक ओर धकेलने के लिए प्रलोभित होते हैं, मेरा पति परमेश्वर के साथ नहीं चल रहा है, इसलिए मुझे उसके अधीन नहीं होना है, या मेरे पति ईसाई नहीं है, इसलिए मुझे अधीन होने की आवश्यकता नहीं है, उसे। प्रेरित पतरस ने निम्नलिखित शब्द लिखे, उन महिलाओं की मदद करने के लिए जो ठीक उस स्थिति में थीं, अविश्वसनीय और अवज्ञाकारी पतियों वाली महिलाएँ। उसी तरह, तुम महिलाएँ, अपने पतियों के अधीन रहो, ताकि जो वचन पर विश्वास न करें, वे भी बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चालचलन के द्वारा खींच लिए जाएँ। पतरस तीन, एक का पहला पत्र। दूसरे शब्दों में, अपने पतियों के प्रति हमारी अधीनता, चाहे वह एक ईसाई है या नहीं, चाहे वह ईश्वर की आज्ञा का पालन कर रहा हो या नहीं, किसी भी अवसर पर हमारे मुँह से अधिक प्रेमपूर्ण और शक्तिशाली उपदेश देता है। यह महत्वपूर्ण है कि हम यहाँ उस अपवाद का उल्लेख करें जो पति की सलाह का पालन करने के संबंध में मौजूद है, जो तब होता है जब वो उससे कुछ ऐसा उल्लंघन करने के लिए कहता है जो परमेश्वर का वचन सिखाता है। अगर वह आपसे कुछ अवैध या अनैतिक काम करने के लिए कहता है। एक पादरी के पास जाओ जिस पर तुम भरोसा करते हो और वहाँ मिलने वाली सलाह का पालन करो। प्रस्तुत करने का तरीका। कौन को स्पष्ट करने के अलावा, इफिसियों पाँच पद बाईस हमें अधीनता का कैसे भी देता है। पत्नियों, अधीन रहो, या अपने स्वयं के पतियों को मानो प्रभु के अधीन हो, लेखक के इटैलिक।
जैसे ही मैंने जिम के प्रति समर्पित होना बंद किया और प्रभु को समर्पित होने के बारे में सोचने लगा, मेरा अधीनता संघर्ष धीरे धीरे शांत हो गया। अपने मन में मैंने जिम को एक तरफ रख दिया, और इसने मुझे प्रभु के चेहरे का सामना करने की अनुमति दी। अचानक, प्रस्तुत करने का कैसे इतना सरल और आसान हो गया। मेरी अधीनता का जिम से कोई लेना देना नहीं है, और सब कुछ प्रभु से संबंधित है। जैसा कि एक परिचित पवित्र शास्त्र कहता है, और जो कुछ भी तुम करते हो अपने पति के अधीन होने सहित मन से करो, मानो मनुष्यों के लिए नहीं परंतु प्रभु के लिए। कुलुस्सियों तीन बज के तेईस मिनट, लेखक द्वारा इटैलिक। जिम का सम्मान करने, समर्पण करने और उसका अनुसरण करने के लिए इस शास्त्रवचन को लागू करने में सक्षम होना क्या ही आशीष है। सबमिशन का दायरा। लेकिन अपने पतियों के प्रति हमारी अधीनता किस हद तक है? हमें किन मामलों, निर्णयों और स्थितियों में प्रस्तुत करना चाहिए? दो शब्दों में, सब कुछ। जैसे कलीसिया मसीह के अधीन रहती है, वैसे ही पत्नियाँ भी सब बातों में अपने अपने पति के अधीन रहें। इफिसियों पाँच पद चौबीस, लेखक द्वारा इटैलिक। लेखन स्पष्ट है, हर चीज में। इसलिए जब भी मुझे, हाँ, लेकिन, या क्या होगा अगर, कहने का लालच होता है, तो मैं इन दो छोटे शब्दों को याद करने की कोशिश करता हूँ, हर चीज में। वे दो शब्द बड़े और छोटे मामलों को समान रूप से कवर करते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे के कैलिफोर्निया भूकंप के कारण बड़े पैमाने पर पतन के बाद, जिम और मैं टूटे हुए प्रकाश जुड़नारों को बदलने के लिए एक साथ गए। टिफ़नी ग्लास टेबल लैंप पाकर हम खुश थे। हालाँकि, जब हम अपना दीपक घर ले आए, तो मेरा दिल टूट गया जब मैंने बॉक्स खोला और उसके फीके रंग देखे। हरे और गुलाबी रंग हमारी लाइब्रेरी के चमकीले हरे रंग से कभी मेल नहीं खाते, लेकिन जिम ने सोचा कि यह अच्छा लग रहा है और कहा कि इसे वापस करने का कोई कारण नहीं है। यह आसान नहीं था, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं कहा, यह देखते हुए कि यह मेरे पति के प्रति समर्पित होने का एक और मौका है, जैसे कि सब कुछ में, और एक शब्द भी कहे बिना।
मैं मानता हूँ कि दीपक एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन ये छोटी चीज़ें सब कुछ में शामिल होने के लिए एक अच्छी जगह हैं। हम बाद में बड़ी चीज़ों पर पहुँचेंगे, लेकिन अभी भगवान से कहें कि जब अगली छोटी चीज़ आपके सामने आए तो आपको समर्पण करने का अनुग्रह दें। प्रस्तुत करने की शक्ति। क्या आप मुख्य कारण जानते हैं कि हम अपने पतियों के अधीन क्यों नहीं हैं? भगवान कहते हैं कि यह डर से बाहर है। हमें डर है कि अगर हमारे पति हमारे बजाय अपने तरीके से काम करें तो क्या हो सकता है। निस्संदेह, समर्पण के लिए परमेश्वर की बुलाहट से परे, उसमें विश्वास का जीवन जीने के लिए एक गहरा और अधिक मौलिक आह्वान निहित है। इसी तरह बाइबल की पवित्र स्त्रियाँ, जो परमेश्वर पर आशा रखती थीं, प्राचीन काल में अपने आप को संवारती थीं, हर एक अपने पति के अधीन थी, और हम उनके नक्शे कदम पर चल सकते हैं यदि हम अच्छा करते हैं और बिना किसी डर के जीते हैं। पतरस तीन छंदों का पहला पत्र चार से छह। विश्वास डर के विपरीत है, मरकुस चार पद चालीस लेकिन विश्वास समर्पण के साथ कैसे मेल खाता है? यह विश्वास ही है कि आप और मैं मानते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन में सीधे हमारे पति के माध्यम से कार्य करता है। यह हमारे सार्वभौम परमेश्वर में विश्वास के द्वारा है कि हम अपने पतियों के प्रति समर्पण करते हैं, यह विश्वास करते हुए कि परमेश्वर उनके निर्णयों और उन निर्णयों के अंतिम परिणाम को जानता है, और यह भरोसा करते हुए कि परमेश्वर उन निर्णयों का मार्गदर्शन करता है, यदि वह उन्हें नहीं तो छुड़ाता है। इसलिए यह परमेश्वर पर विश्वास करने से ही है कि हमारा भय दूर हो जाता है और हम समर्पण करने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। जब आप अपने पति के अधीन होने के बारे में अधिक सीखती हैं, तो क्यों न परमेश्वर से अपने शिष्यों की तरह अपने विश्वास को बढ़ाने के लिए कहें। लूका सत्रह पद पाँच। ईश्वर में विश्वास हमें अपने पतियों की आज्ञा मानने और उनके अधीन रहने की शक्ति देता है। प्रस्तुत करने का कारण। शायद वह पवित्र शास्त्र जो मेरे दिल को गहराई तक छू गया था जब भगवान की अधीनता जड़ पकड़ रही थी, युवा महिलाओं को अपने पति के अधीन रहना सिखाएँ, ताकि भगवान के वचन की निंदा न हो। निंदा, बदनाम टाइटस दो पद चार और पाँच, लेखक द्वारा इटैलिक।
जैसा कि मैंने इन छंदों पर ध्यान दिया, मेरे पति को प्रस्तुत करने का विचार अचानक स्वर्गीय क्षेत्र में कूद गया, जिम को प्रस्तुत न करने के लिए सभी सांसारिक, गरीब, स्वार्थी, कामुक बहानों को पार कर गया। एक बार फिर मेरे लिए यह स्पष्ट हो गया कि मेरी अधीनता का जिम से कोई लेना देना नहीं है और सब कुछ भगवान से है। उसने अधीनता स्थापित की है, उसने अधीनता की आज्ञा दी है, और जब मैं करता हूँ तो वह सम्मानित होता है। मेरे पति के प्रति मेरी आज्ञाकारिता उन सभी के लिए गवाही देती है जो देख रहे हैं कि परमेश्वर का वचन और उसके तरीके सही हैं। यह कॉल टू सबमिशन वास्तव में एक शानदार कॉल है। हाँ, पर कैसे? पत्नी अपने पति के प्रति समर्पण कैसे करती है? यहाँ कुछ कदम मैंने उठाए हैं। अपने पति का सम्मान करने के लिए अपना दिल दो। एक बदलाव के लिए एक निर्णय की आवश्यकता होती है, और अंत में सबमिशन के मामले में यही होता है। आपको और मुझे अपने पति के अधीन होने का निर्णय लेना है, अधीनता का अभ्यास करने का निर्णय लेना है, और इस तरह से परमेश्वर और हमारे पति का सम्मान करने के लिए अपने हृदयों को समर्पित करना है। इसका सम्मान करना याद रखें। समर्पण हृदय के सम्मान के मौलिक दृष्टिकोण से प्रवाहित होता है। परमेश्वर कहते हैं, और पत्नी अपने पति का आदर करे, इफिसियों पाँच पद तैंतीस, लेखक द्वारा इटैलिक। भगवान हमें सम्मान महसूस करने के लिए नहीं कहते हैं, बल्कि सम्मान दिखाने के लिए, सम्मान के साथ कार्य करने के लिए कहते हैं। अपने पतियों के प्रति हमारे सम्मान को मापने का एक अच्छा तरीका इस प्रश्न का उत्तर देना है, क्या मैं अपने पति के साथ वैसा ही व्यवहार कर रही हूँ जैसा मैं स्वयं मसीह के साथ करती हूँ? आप रोज के छोटे छोटे पलों में अपने पति के प्रति अपना सम्मान दिखाती हैं। उदाहरण के लिए, क्या आप अपने पति से कुछ करने के लिए कहती हैं, या उसे आदेश देती हैं? जब वह आपसे बात कर रहा हो तो क्या आप उसे रोकते, देखते और सुनते हैं? जब वह उसके बारे में बात करता है, क्या आप इसे सम्मान के साथ करते हैं? अपने पति की बातों और कार्यों का सकारात्मक तरीके से जवाब दें। ओह, सबमिशन मेरे लिए थोड़ा मुश्किल था। मैं 1960 के दशक में एक छात्र था, सभी सत्ता के खिलाफ विरोध का दशक था, और मैं 1970 के दशक में महिला मुक्ति आंदोलन का हिस्सा था।
इसलिए जब मैं परिवर्तित हुआ, तो मुझे परमेश्वर और चर्च में पाई जाने वाली प्रेम करने वाली महिलाओं के बारे में बहुत कुछ सीखना था। हालाँकि, पुरानी आदतों को तोड़ना मुश्किल होता है। मैंने फुफकारा, फुफकारा, लात मारी और जिम के साथ हर चीज़ के बारे में लड़ाई की, किस लेन में ड्राइव करना है, चाहे हमने रविवार की सुबह चर्च के रास्ते में मीठे रोल खरीदे हों या नहीं, बच्चों बनाम मेरे बच्चों को अनुशासित करने का उनका तरीका, हम कैसे कर रहे थे अपने मंत्रालय का प्रबंधन करने के लिए। हमारे संघर्ष निरंतर थे। मुझे पता था कि शास्त्र ने क्या कहा है, मैंने उन अंशों को भी याद कर लिया था जिन पर हम विचार कर रहे थे, लेकिन मैं अभी भी प्रस्तुत नहीं कर सका। मेरे लिए, सकारात्मक प्रतिक्रिया के कार्यान्वयन के साथ प्रगति दिखाई देने लगी। मैंने प्रशिक्षण लिया, हाँ, मैंने खुद को प्रशिक्षित किया कि मैं अपने पति द्वारा कही गई या की गई किसी भी बात और हर बात पर सकारात्मक प्रतिक्रिया दूँ। और प्रशिक्षण दो चरण की प्रक्रिया थी। पहला चरण, कुछ मत कहो। क्या आप कभी ऐसी महिला के सामने रहे हैं जिसने अपने पति का सम्मान नहीं किया? वो उसे डांटती है, उसे सुधारती है और सार्वजनिक रूप से उससे असहमत होती है। वो उसे सुधारती है और छोटी सी बात पर उससे लड़ती है, नहीं, हुआंग, यह आठ साल पहले नहीं था, यह सात साल पहले था। या तो उसे रोकें, उसे बाधित करें, या इससे भी बदतर, उसके लिए उसके वाक्यों को पूरा करें। स्पष्ट रूप से कुछ भी न कह पाना उस तरह के व्यवहार पर एक बहुत बड़ा सुधार है। चुप रहना भी समर्पण की ओर एक बड़ा कदम है। सकारात्मक उत्तर देने के लिए हमें बस अपना मुँह बंद रखना है और कुछ नहीं कहना है। मुझे थोड़ा समय लगा, लेकिन आखिरकार मैं समझ गया कि ज़रूरी नहीं कि मेरा मुँह हमेशा हिलता रहे। मुझे हमेशा अपनी राय व्यक्त करने की ज़रूरत नहीं है, खासकर जिम द्वारा निर्णय लेने के बाद। उन विचारों के बारे में बात क्यों करें जिनका मुझे बाद में पछतावा होगा। दूसरा चरण, सकारात्मक शब्दों में प्रतिक्रिया दें। जब मुझे पहले चरण में कुछ भी अच्छा न कहने की आदत पड़ गई, तो मैं स्नातक हो गया और दूसरे चरण में चला गया, जहाँ मैंने सकारात्मक शब्दों के साथ जवाब देना शुरू किया। कहने के लिए चुनें, बेशक, विस्मयादिबोधक बिंदुओं के बीच और मधुर आवाज़ में।
तो मैंने इस सकारात्मक प्रतिक्रिया का उपयोग करना शुरू कर दिया और मैं निश्चित रूप से कह रहा था। छोटी चीज़ों में, मेरे प्रिय मित्र डेबोरा ने भी, बिल्कुल, कहने का विकल्प चुना, और मैं आपको उसके परिवार में हुई कुछ घटना के बारे में बता दूँ। इसके परिणामस्वरूप, डेबोरा के पति प्राइस क्लब में जाना पसंद करते हैं, एक भीड़-भाड़ वाला और शोरगुल वाला डिस्काउंट स्टोर, और कई मौकों पर वह रात के खाने के बाद घोषणा करते थे, चलो सभी प्राइस क्लब चलते हैं। खैर, दबोरा, तीन बच्चों के साथ, उनमें से एक उस समय एक बच्चा था, पूरे परिवार को अंधेरे के बाद प्राइस क्लब में ले जाने के खिलाफ एक उत्कृष्ट मामला बना सकता था जब बच्चों को अगले दिन क्लब जाना था। लेकिन उसने नहीं किया। उसने अपने छोटे से परिवार के सामने भी डुमास के नेतृत्व को कभी चुनौती नहीं दी। इसके बजाय, वो बस मुस्कुराया और कहा, बिल्कुल, और सभी को प्राइस की एक और यात्रा के लिए कार में बिठाया। कई वर्षों बाद, जब देबोराह के परिवार के प्रत्येक सदस्य ने थैंक्सगिविंग डिनर में अपनी पसंदीदा चीज़ें साझा की जो उन्होंने एक परिवार के रूप में की, तीनों बड़े बच्चों ने कहा, एक परिवार के रूप में प्राइस क्लब में जाएँ। डेबोरा के मधुर हृदय और शब्द विनम्र होने के कारण पारिवारिक एकता, मस्ती और अच्छी यादें पैदा हुईं। एक बार जब आप छोटी छोटी चीज़ों पर सकारात्मक प्रतिक्रिया देना शुरू कर देते हैं, तो आप जल्द ही पाएँगे कि बड़ी और बड़ी चीज़ों के प्रति सकारात्मक प्रतिक्रिया देना आसान और स्वाभाविक हो जाता है, जैसे कार खरीदना, नौकरी बदलना और घर बदलना। एक सुबह साढ़े पाँच बजे जब फ़ोन की घंटी बजी तो मैं खुद हैरान रह गया। जिम सिंगापुर से फ़ोन कर रहे थे, जहाँ वे हमारे मिशन पास्टर के साथ यात्रा कर रहे थे। उसने यह नहीं कहा, हाय, आप कैसे हैं? बच्चे कैसे हैं? मैं तुम्हें बहुत याद करता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें फिर से देखने का इंतज़ार नहीं कर सकता। इसके बजाय, उन्होंने बिना विचार किए कहा, आप कैसे चाहेंगे कि मैं सिंगापुर जाऊँ और मंत्री बनूं? और मेरे मुँह से निकला, बेशक, उसके बाद, कहाँ है?
शायद यह इसलिए था क्योंकि यह इतनी जल्दी था, या इसलिए कि उसने जिम की अनुपस्थिति महसूस की, या इसलिए कि वह हैरान था। या शायद इसलिए कि पिछले दस सालों में मैं सबमिशन के क्षेत्र में आगे बढ़ गया था। जो भी कारण हो, जमा करने और सकारात्मक रूप से भुगतान किए गए लाभांश का जवाब देने में मेरी वृद्धि। भगवान ने मुझे बिल्कुल कहने का अनुग्रह दिया। आखिरकार हम सिंगापुर गए और वहाँ एक साल तक सेवा की। यह हमारी दस और ग्यारह साल की बेटियों के साथ साथ जिम और मेरे लिए भी एक अद्भुत अनुभव था। हम चारों को यह इतना पसंद आया कि हम अपना शेष जीवन वहीं बिताना चाहते थे। अपने हर शब्द, कार्य या व्यवहार के बारे में अपने आप से पूछें, क्या मैं दे रहा हूँ या विरोध कर रहा हूँ? जब आपके दिल में तनाव पैदा होता है और आप अपने पति के नेतृत्व का विरोध या संदेह कर रही हैं, तो खुद से पूछें, क्या मैं हार मान रही हूँ या विरोध कर रही हूँ? आपका उत्तर समस्या को इंगित करेगा। मैंने काफी कहा है। दिल की प्रतिक्रिया। प्रिय मित्र, विवाह के लिए परमेश्वर के मानकों को इस दृष्टि से एक ठंडा व्यायाम न बनने दें। हम मुख्य रूप से दिल से प्रतिक्रिया के बारे में बात कर रहे हैं। आपका पति जीवन भर आपका साथी रहेगा। किसी भी तरह से, वह आपके लिए भगवान का अच्छा और सही उपहार है, आपके व्यक्तिगत प्रदर्शन के लिए भगवान की योजना का हिस्सा है और सबसे महत्वपूर्ण रूप से आपके आध्यात्मिक विकास के लिए है। उसका ईसाई चरित्र हर बार स्पष्ट हो जाता है जब वो दिल से झुकना, झुकना, सम्मान करना और अपने पति को प्रस्तुत करना चुनती है। अपने पति के प्रति समर्पण करना एक तरीका है कि एक महिला के रूप में परमेश्वर के दिल के अनुसार, आप परमेश्वर का सम्मान करती हैं। इसलिए मैं आपको ऐसा करने के लिए प्रोत्साहित करता हूँ जैसा मैंने किया था, समर्पण के विचार को मानवीय दायरे से स्वर्ग के दायरे में स्थानांतरित करें। पूरी तरह से परमेश्वर के अद्भुत चेहरे को देखें, और फिर अपने पति को प्रभु के रूप में समर्पित करें।
क्या होगा यदि आपके पास पति नहीं है? ईश्वर हम में से प्रत्येक को, उसकी बेटियों को, हर दिन अनगिनत अवसर देता है कि हम एक ऐसा हृदय विकसित करें जो दूसरे लोगों का सम्मान करे। परमेश्वर के सम्मान के आधार पर, आप अपने जीवन में अन्य लोगों को वरीयता दे सकते हैं। रोमियो बारह बज के दस मिनट। अन्य लोगों का सम्मान करने के लिए आपका समर्पण भगवान का सम्मान करता है और आपके जीवन में एक सुंदरता लाता है जो भगवान के बाद के दिल को दर्शाता है। प्रिय महिला पाठक मित्र, ईसाई बहुभाषाविद की टीम की ओर से आपको बधाई और आशीर्वाद देता हूँ और मुझे खुशी है कि आप इस काम का आनंद लेते हैं जिसे हमने विनम्रतापूर्वक आपके लिए तैयार किया है। हम आपको इस परियोजना में शामिल होने के लिए धन्यवाद देना चाहते हैं जहां हमारा लक्ष्य आपके जीवन को उन पुस्तकों से आशीषित करना है जो आपके ईसाई जीवन का निर्माण करती हैं। साथ ही आपको अपनी भाषा में अनुकूलन की पेशकश करें ताकि आप उनका आनंद ले सकें और उन्हें आसानी से समझ सकें। अब हम पुस्तकों के भावी संस्करणों के बारे में आपकी राय और सुझाव पढ़ना चाहेंगे जिन्हें आप अपनी भाषा में सुनना चाहेंगे जिसे आप अभी तक सुन नहीं पाए हैं। यदि आपको यह काम पसंद आया है जो हमने विशेष रूप से आपके लिए तैयार किया है, तो हम आपसे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बढ़ने में मदद करने के लिए कहते हैं, और इस प्रकार नए विश्वासियों तक पहुंचते हैं जो अपने ईसाई जीवन को खिलाना चाहते हैं। हम अगले सप्ताह आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं कि आप इस पुस्तक के नए अध्यायों का आनंद लेना जारी रखें, जिसे भगवान के दिल के अनुसार एक महिला कहा जाता है। इस पुस्तक के लेखक एलिजाबेथ जॉर्ज द्वारा लिखित और महिलाओं के ईसाई जीवन के लिए समर्पित कई अन्य जिम जॉर्ज, पादरी और ईसाई वक्ता की पत्नी भी। विशेष रूप से ईसाई महिलाओं के लिए बनाई और डिज़ाइन की गई इस नई श्रृंखला में हमारा अनुसरण करें, जहां हम सीखेंगे कि कैसे एक ऐसी महिला बने जिसके दिल में परमेश्वर की इच्छा के लिए इच्छा हो। अगले सप्ताह हम सीखते रहेंगे कि एक ऐसी महिला का दिल कैसे पाएं जो अपने पति से प्यार करती है।